नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि क्रेवास्ट टैबलेट का उप्योग किन कंदीशन्स में किया जाता है, क्रेवास्ट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और क्रेवास्ट टैबलेट की वज़े से क्या साइड हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि क्रेवास्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, क्रेवास्ट एक ब्रैंड नेम है, क्रेवास्ट टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन रोसुवेस्टेटिन होता है, क्रेवास्ट टैबलेट 5M 10 mg, 20 mg और 40 mg की strength में available है. क्रिवास्ट टैबलेट का उप्योग शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है. क्रिवास्ट टैबलेट शरीर में bad cholesterol के level को कम करती है और शरीर में good cholesterol के level को बढ़ाती है. bad cholesterol को LDL या low density lipoprotein cholesterol भी कहते हैं और good cholesterol को HDL या high density lipoprotein cholesterol भी कहते हैं. इसके अलावा क्रिवास्ट टैबलेट triglycerides के level को भी कम करती है. triglycerides fat की ही एक टाइप है जो blood में पाई जाती है. शरीर में cholesterol का level अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे-धीरे cholesterol जमा होने लगता है, जिसकी वज़ह से नसों में blood का circulation कम होने की वज़ह से दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है. यदि आप अपने शरीर के cholesterol के level को अच्छी तरह से कम करना चाते हैं, तो आपको crevast tablet को लेने के साथ साथ कम cholesterol वाली diet लेनी चाहिए, और घीव ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए, इसके अलावा regular exercise करनी चाहिए. Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में crevast tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में crevast tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्ध होना, बधजमी होना, शरीर में कमजोरी वधकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्स होना और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है, crevast tablet की वजह से blood sugar level अधिक हो सकता है, कुछ व्यक्तियों में crevast tablet की वजह से liver damage भी हो सकता है, इसके अलावा crevast tablet की वजह से शरीर की मासपेशियों में दर्द, जोडों में दर्द औ और कमर में दर्द आदी साइड इफेक्ट्स भी क्रेवास्ट टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। अगर आपको क्रेवास्ट टैबलेट को लेने के बाद शरीर की मासपेशियों या जोडों में बहुत तेज दर्द होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि ये लक्षन रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मासपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मासपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वज़ से मासपेशियों से मायोगलोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है, जो बलड में मिल जाता है, जिसकी वज़ से किड्नी भी डैमेज हो सकती है, वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की समभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन क्रेवास्ट टैबलेट की वज़र से राप्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की क्रेवास्ट टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। क्रेवास्ट टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया ज आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में क्रेवास्ट 5 mg से लेकर क्रेवास्ट 10 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सला देते हैं। की डोज उम्र, शरीर के वजन और वीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको क्रेवास्ट टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है त तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि क्रेवास्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई बीमारी होने पर क्रेवास्ट टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए क्रेवास्ट टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।